एक था भिकारी, रेल सफर में भीक मांगने के दौरान एक सूट बूट पहने सेठ जी उसे दिखे, उसने सोचा कि यह व्यक्ति बहुत अमीर लगता है, इससे भीक मांगने पर यह मुझे जरूर अच्छे पैसे देगा, वह उस सेठ से भीक मांगने लगा, भिकारी को देखक अगर उस सेठ ने कहा, तुम हमेशा मांगते ही हो, क्या कभी किसी को कुछ देते भी हो, भिकारी बोला, साहब मैं तो भिकारी हूँ, हमेशा लोगों से मांगता ही रहता हूँ, मेरी इतनी आउकात कहा कि किसी को कुछ दे सकूँ, सेठ जब किसी को कुछ दे नहीं सकते, तो तुम्हें मांगने का भी कोई हक नहीं है मैं एक व्यापारी हूँ और लेंदेन में ही विश्वास करता हूँ अगर तुम्हारे पास मुझे कुछ देने को हो तभी मैं तुम्हें बदले में कुछ दे सकता हूँ कभी वह स्टेशन आ गया जहाँ पर उस सेट को उतरना था वह ट्रेन से उतरा और चला गया इधर भिकारी सेट की कही गई बात के बारे में सोचने लगा सेट के द्वारा कही गई बात उस भिकारी के दिल में उतर गई वह सोचने लगा कि शायद मुझे भीख में अधिक पैसा इसलिए नहीं मिलता क्योंकि मैं उसके बदले में किसी को कुछ दे नहीं पाता हूँ लेकिन मैं तो भिखारी हूँ, किसी को कुछ देने लायक भी नहीं हूँ लेकिन कब तक मैं लोगों को बिना कुछ दिये केवल मांगता ही रहूँगा बहुत सोचने के बाद भिकारी ने निरनय किया कि जो भी व्यक्ति उसे भीख देगा तो उसके बदले में वह भी उस व्यक्ति को कुछ जरूर देगा लेकिन अब उसके दिमाग में यह प्रश्न चर रहा था कि वह खुद भिकारी है तो भीख के बदले में वह दूसरों को क्या दे सकता है इस बात को सोचते हुए दिन भर गुजरा लेकिन उसे अपने प्रश्न का कोई उत्तर नहीं मिला दुसरे दिन जब वह स्टेशन के पास बैठा हुआ था तभी उसकी नजर कुछ फूलों पर पड़ी जो स्टेशन के आसपास के पौधों पर खिर रहे थे उसने सोचा क्यों न मैं लोगों को भीख के बदले कुछ फूल दे दिया करूँ उसको अपना यह विचार अच्छा लगा और उसने वहां से कुछ फूल तोड़ लिये वह ट्रेन में भीख मांगने पहुँचा जब भी कोई उसे भीख देता तो उसके बदले में वह भीख देने वाले को कुछ फूल दे देता उन फूलों को लोग खुश होकर अपने पास रख लेते थे अब भीकारी रोज फूल तोड़ता और भीख के बदले में उन फूलों को लोगों में बाट देता था कुछ ही दिनों में उसने महसूस किया कि अब उसे बहुत अधिक लोग भीख देने लगे हैं वह स्टेशन के पास के सभी फूलों को तोड़ लाता था जब तक उसके पास फूल रहते थे तब तक उसे बहुत से लोग भीख देते थे लेकिन जब फूल बाटते बाटते कत्म हो जाते तो उसे भीख भी नहीं मिलती थी अब रोज ऐसा ही चलता रहा एक दिन जब वह भीख मांग रहा था तो उसने देखा कि वही सेट ट्रेन में बैठे हैं जिसकी वजह से उसे भीख के बदले फूल देने की प्रेणा मिली थी वह तुरंत उस व्यप्ती के पास पहुँच गया और भीख मांगते हुए बोला आज मेरे पास आपको देने के लिए कुछ फूल है आप मुझे भीख दीजिये बदले में मैं आपको कुछ फूल दूँगा सेट ने उसे भीख के रूप में कुछ पैसे दे दिये और भिकारी ने कुछ फूल उसे दे दिये उस सेट को यह बात बहुत पसंद आई उस भिकारी के दिल में उतर गई वह बार बार उस सेट के द्वारा कही गई बात के बारे में सोचने लगा और बहुत खुश होने लगा उसकी आखे अब चमकने लगी उसे लगने लगा कि अब उसके हाथ सफलता की बह चाबी लग गई है जिसके द्वारा वह अपने जीवन को बदल सकता है वह तुरंत प्रेन से नीचे उत्रा और उचसाहित होकर बहुत तेज आवाज में उपर आसमान की ओर देखकर बोला मैं भिखारी नहीं हूँ, मैं तो एक व्यापारी हूँ मैं भी उस सेठ जैसा बन सकता हूँ, मैं भी अमीर बन सकता हूँ लोगों ने उसे देखा तो सोचा की शायद यह भिकारी पागल हो गया है अगले दिन से वह भिकारी उस स्टेशन पर फिर कभी नहीं दिखा एक वर्ष बाद इसी स्टेशन पर दो व्यक्ति सूट बूत पहने हुए यात्रा कर रहे थे दोनों ने एक दूसरे को देखा तो उनने से एक ने दूसरे को हाथ जोड़ कर प्रनाम किया और कहा क्या आपने मुझे पहचाना सेठ नहीं तो शायद हम लोग पहली बार मिल रहे हैं भिकारी सेठ जी आप याद कीजिए हम पहली बार नहीं बलकि तीसरी बार मिल रहे हैं सेठ मुझे याद नहीं आ रहा वैसे हम पहले दो बार कब मिले थे अब पहला व्यक्ति मुस्कुराया और बोला हम पहले भी दो बार इसी ट्रेन में मिले थे, मैं वही भिकारी हूँ जिसको आपने पहली मुलाकात में बताया कि मुझे जीवन में क्या करना चाहिए और दूसरी मुलाकात में बताया कि मैं वास्तव में कौन हूँ नतीजा यह निकला कि आज मैं खूलों का एक बहुत बड़ा व्यापारी हूँ और इसी व्यापार के काम से दूसरे शहर जा रहा हूँ आपने मुझे पहली मुलाकात में प्रकृती का नियम बताया था जिसके अनुसार हमें तभी कुछ मिलता है जब हम कुछ देते हैं लेन देन का यह नियम वास्तव में काम करता है मैंने यह बहुत अच्छी तरह महसूस किया है लेकिन मैं खुद को हमेशा भिकारी ही समझता रहा इससे उपर उठकर मैंने कभी सोचा ही नहीं था और जब आपसे मेरी दूसरी मुलाकात हुई तब आपने मुझे बताया कि मै एक व्यापारी बन चुका हूँ अब मैं समझ चुका था कि मैं वास्तव में एक भिकारी नहीं बलकी व्यापारी बन चुका हूँ भारतिय मनीशियों ने संभवत इसलिए स्वयं को जानने पर सबसे अधिक जोर दिया और फिर कहा सोहम, शिवोहम, समझ की ही तो बात है भि अधिकारी रहा उसने स्वयं को व्यापारी मान लिया व्यापारी बन गया जिस दिन हम समझ लेंगे की मैं कौन हूँ अर्थात मैं भगवान का अंश हूँ फिर जानने समझने को रही क्या जाएगा